लखनव में 500 साल से भी जादा समय हो चुका है जब एशबाक में राम नीला मनाई चाहती है जहां हजारों लोग इसको देखने आते हैं इसके कलाकार भी बाहर से आते हैं जो राम नीला में राम लक्ष्मन और रावर की भूमिका निभाते हैं लेकिन इस बीच आर नाइन टीवी की टीम ने राम नीला के किरदारों और आम लोगों से राम जी के बारे में सीता जी के बारे में कुछ सवाल पूछे क्या कुछ कहा लोगों ने आप खुद देखे लिजे कैसे लगते हैं भगवान राम आपकों जानता है यह बताए कि सीता माता के पिताजी का क्या नाम था का नहीं कोई बात ने यह बताए हन्वान जी संजीबनी बूटी किसके लिए लेने गए लचमंड के लिए क्यों लेने को लग गया था इसलिए विभीशन कौन थे उनके भाई रामण के बहुत बढ़िया हम सर से बात करना चाहेंगे सर कब से आते हैं सर आप यहां पर रामलीला देखने के लिए सर करिब करिब हर साल आते हैं और धीरे धीरे करके हो गया है वच्पने से ही कुछ यहीं लखनों में रहते हैं क्या लगता है जिस तरह से आज रामल को जलाया जाता है तो हम लोग को भी अपने अंदर की एक बुराई को खतम करना चाहिए बहुत अच्छा लगता है इस चीज आपकी वाइफ ने बता दिया खैर उन्होंने मदद कर दिया आपकी कोई बात नहीं तो सर का कहना यह है कि काफी सालों से आ रहे हैं हमाई साथ यहां पर और लोग भी मौजूद हैं और उनसे बात करते हैं बिटा क्या नाम है आपका जूही सर्मा अच्छा कब से आ आ रही नहीं पता है भगवान राम के पिता जी का क्या नाम है राजा दस्रत देखो आपको पता है उसीता माता का नहीं पता है चलिए यह बताइए कि हन्वान जी संजीवनी बूटी किसके लिए लेने गए थे रहा हो लचमण जी के लिए क्यों लेने गए ते लिए कोई बात नह पहुंच के बहुत भावब पांडाल लगा इस लगा कितना जानते हैं रमायन के बारे में थोड़ा जानते हैं रावड की पतनी का क्या नाम था जानते हैं पर इतना नहीं जानते हैं हमारे साथ मैम मौझूद है मैम से बात करते हैं मैम क्या नाम है आपका मैम रूपलता चर्मा रूपलता जी कब से आ रही हैं हम तो कई सालों से आ रहे हैं कैसा लगता है यहां पर आके राम लीला कितना जानती है रमायन के बारे में सब क सिता माता के पिता का नाम आए मिसे पूछ रेने तीजे फिर आप भी पूछेंगे मदाद नहीं करिये गुमने आए बताईए सिता माता की पिता जी का आप बताईए यहाँ कोई आप उनसे क्यों पूछ रही है ना क्या नाम था नहीं आ रहा है चलिए कोई बात ने राम के पिता जी का नाम ध्यान आ रहा है राजा तर्ण अप लोग मदद कर देंगे तो पिर कैसे काम होगा है अच्छा यह बताईए लवकुष के माता पिता का क्या अधिटा नहीं सीता ही तो नाम था विलो क्सका कश के क्या नाम था-फिल सीटाक वंप सिता कौह नहीं था ओन्सक्राइब नहीं की करके और इंका कहना यह है कि हमको इतना बहुत नहीं पता है यहां पे हमारे साथ सर मौझूद हैं सर आप से बात करें सर कोई बात नहीं सर आज आप रामलीला इंजुआ करने आएं कब से आ सर यहां पहली भार आया हूं कहा से बिलाओं करतें सर लखनाओं के यहां पर आके बस अभी तो अच्छा ही लग रहा है अभी तो फिलाल जस्ट में आया हो जिस पर लिखा है कि आतंगवात का खात्म और पॉलिथिन को बंद करो बिल्कुल बहुत जरूरी है वो चीज़ लख से बात करेंगे बहुत स्मार्ट भी लग रहे हैं कब से आते हैं यहां पर यह बताईए मैं हर साल आता हूं यहां पर मज़ा आती अच्छा लगता है अच्छा लगता है अच्छा लगता है अच्छा लगता है चकर में आया करता हूं मैं यह राम जी के पिता जी का नाम क्य इरपान जी अरे बहुत बड़े कैसा लगता है यहां पर आके रामली रावल को देखा आपने 121 पिट का रावल मना है जी लग रहा है अच्छा लग रहा है सीटा जी के पिता जी का नाम बता हूं नाम नहीं पता है अच्छा यह बता है लवकुष के माता पीता कौन थे अच्छा नहीं बताएंगे मतलब हैं चलिए इंका खहना यह है कि नो थेंक्स हमारे साथ यहां पे एक मैम भी मौझूद है मैम से बात करतें मैम नमशकार नमशकार मैम कब से आ रही हैं यहां पर राम लीला देखने किसा लगता यह बहुत ही अच्छा लगता है जीयां जीयां बेटा आया है वोड़त पारा रही हैं आपको जांकारी करें वे हैं सेडा यहां इसाथ। भूत करें महांने आपके स३ॉझ रसी 네요 all जीये बताइए अरिह यहां पर अप्रणाम लिला जी पर लिखने में पटाई यह तो नहीं पता आपको अपता होना चाहिए यह चीजलें सीटर में इतना हिस्टरी में बहुत कम जोर ही राम जी के पिता जी का तो नाम पता हो नोगा दस्रत दस्रत लबकुश के मात पिता को नहीं को नहीं पता है क्याना यह कि हमको बहुत जांकारी नहीं है खर इनसे बात कर लेते हैं मैं के यहां पे पतिदेव भी महुझूद है और बहुती confidence में सर ये बताएं अच्छा थैंक्यू सर और ये बताएं कि कब से आ रहे हैं आपर हम तो पिछले पांट साल से आ रहे हैं तो इसका मतलब आपके अंदर भरी हुई हमको लग रहा है नहीं होती है लेकिन आपके बहुत सारी नौलेज आपके टीवी के माध्यम से और इधर से हो जाती है हमारा नाइन चैनल देखते हैं आपका बताएं कि मंदोधरी कौन थी मंदोधरी रामड की पत्नी थी और वो पत्रानी थी अच्छा चलिए खैर शुक्रिया सर आपने बात करी बहुत बहुत शुक्रिया और हम कुछ और लोगों से भी बात करते हैं उनसे जानने की कोशिश करते हैं यहाँ पे दादा महजूद है दादा नमस्ते दादा नमस्ते कैसे हैं आप अच्छे हैं यहाँ पे आज घूमने आएं कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लगा बहुत मजा आ रहा है अच्छा ये बताइए कि सीता माता के पिता जी का नाम क्या था और शीता जी के पिता जी का नाम था पुर राजा जनंग और भगवान राम के पिता जी का नाम इंग भगवान पिता जी का नाम श्री स्रीद दसर्ञाय। बहुत बहुत बढ़ीया जांकारी यह रामण की पत्नी का नाम था सुर्प नखा मतलब रिष्टा बदल दिया मंदोद्री था पक्का है चलो दादा बहुत बढ़ीया जांकारी दी बच्चे यहां पर मौजूद दोते हैं बच्चों से बात करेंगे क्या nam wanna ॵैटा जſ यह बताओ भगवान राम के पिता जीका क्या नाम का नाम का? सब्सक्राइब जानते हो उनके पिता जी का नाम बता हूं प्रस्थिण को ना झालाटे वाटसप नहीं चलाते क्यों कुछ उनके बेटें राम के लगवे की माता कौन थी से वो सीता जलो बच्चों को पता है अपने हिसाब से सर मौझूद है सर नमस्कार सर अच्छा यह बताई नाम तो आपका एकदम भोले नात वाला है आज आप रामलीला देखने आएं सर तो कैसा लगता है यहां बहुत सुंदर लगता है यह बताई यह कि सीता माता कि पिता जी का नाम क्या ज अच्छा लग रहा है अब आएंगे हर साल आएंगे हर अज हर आएंगे हर आएंगे हर साल आएंगे यह बताई है हनवान जी संजीमनी पूटी किसके लिए लेने गए लेचमर जी क्यों लेने गए उन्हें बार लगवा था इसलिए लेने गए थे रामण को जानती है कौन थी हूं की पतनी मंदोद्री बहुत अच्छी नौलेज है हमाई साथ मैम मौजूद है मैम से जानते हैं मैम ये बताईए कब से आ रही है यहाँ पर रामलीला देख दो तिन साल हो गए तैसा लगता है अच्छा लगता है बच्चों को भी साथ लेके कि आई है ऐसरा रामण बनाया गया 121 फिट का इस पर लिकाए आतंग बाद को खतम करो पॉलिट हिन को बंद करो क्या आपको लगता बंद होनी चाहिए हम बंद होना चाहिए यजी बताई है सीता माता के पिता जी का नम क्या तो काम होगा चलिये खैर कोई बात सिता माता के पिताजी कैने साथ चैनक राम भगवान के राजा-दसरत-डसरत-दसरत-व!" भुझ अच्छी जैंकार हैं हमाई साथ मैं आपका मातासीता को जानती होगी क्या नाम था उसक पुष्स कहां थे ? श्रम थे पुट और स है नहीं पुटा हम एक Pas इनको पता है थे ? हैं फिर भी हम दो-चाल लोगों से बात करते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि कितना पता है उनको आज के बारे में अरे सिर्फ आज की रामलीला के बारे में बात करेंगे मैं आपसे बस नहीं बस जश्ट आए सर कैसा लगता है सर यहां का इंतिजाम बहुत बढ़िया है और आपके जो अच्छी है कोई दिक्कट नहीं है यह बताईए सर सीता माता कि पिता जी का नाम आप जानना चाहेंगे सर अब इतना हम नहीं बता पाएंगे सर आप से जानना चाहेंगे सर राजा जनक राजा जनक यह पक्का है सर शूर है क्योंकि हां तो है ध्यान में नहीं आता एक दम चलिए सर बहुत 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 शुक्रिया बात करने के लिए हमाई साथ भाई पिता जी का क्या नाम तो बात करते हैं कुछ और लोगों से यहां पर आप आईए बात करते हैं तमाम लोग यहां पर अलग-अलग जवाब दे रहे हैं अलग-अलग बात कर रहे हैं यहां पर आज हमारी लखनव पुलिस भी मौजूद है आप देख सकते हैं कि लखनौ जो पुलीस है वो पूरी मुस्तहदी के साथ यहां पर बैठी है यह बताइए कैसा इंतजाम है यहां पर कितनी भीड़े साराज यहां आप इसे पूछी हमारे से नहीं कोई बात नहीं सर से भी बात हम करेंगे यहां बहुत अच्छी बास्ता चारों तरफ कि आहीं कि अब मुझे से पूछ रहे हैं राजा Ты सरथ चाहि बहुत बढ़ीया चाली आप बताइए सर सीथ माटा के पिताजी का नाम क्या था श writer पिता जी का नाम क्या है चलिए खेर कोई बात नहीं हमारी कह सकते हैं कि जो हमारी लगणों पुलिस हैं उनके उपर इतनी जिम्मेदारी होती है कि वो शहद इतना नहीं पढ़ पाती है विरेंद्र जी कैसे बढ़िया नहीं सर आप ड्यूटी में आज लगे हुए आपके चेहरे से ठकान देख रही काफी मेहनत कर रही है नहीं तो आजी आया हूँ ड्यूटी में अच्छा ये बताईए कि रावण की पतनी का नाम क्या था सीता माता की पता जी का नाम क्या है राजा जनक की बेटी थी सुन लिया कि याद था सर आप याद मैं तभी बताने वाला था जब आप उदर पूझ रहे थे लेकिन आप हमसे नहीं पूझ रहे थी यह बताई हन्वान जी संजीमनी बूटी किसके लिए लेने गए लश्मण जी के लिए दुरोपदी इसमें कोई रोल था इसमें नहीं था नहीं इसमें कोई दुरोपदी का रोल था दुरोपदी मावारा से जुड़ी होई थी इससे कोई मतलब बहुत बढ़िया जांकारी दी आपने सर थैंक्यू सर तो आपने देखा कि लखनो जो पुलिस है या कह सकते हैं जो उत्तरप्रदेश की पुलिस है बहुत ही शांदा से जादा से यहां पे रामलीला मनाई जा रही है लगातार यहां पे बाहर के आर्टिस्ट आते हैं जो यहां पे मंच पे अपना लोगों को प्रदर्शन दिखाते हैं अपनी भूमिका दिखाते हैं जो भी रोल उनको मिलता है और लोगों को इंटर्टेन करते हैं बताते है रामण के बारे में हम यहाँ पे आपको दिखा सकते हैं यहाँ पे आज 121 फिट का रामण बनाया गया है और उस पे एक संदेश लिखा हुआ है अतंगवात को खतम करो सिंगल यूस पॉलिथिन को बंद करो जो कहीं न कहीं से बहुत जरूरी है तो आप ने देखा कि किस तरह से आज यहाँ पे हमने लोगों से बात करी भगवान राम के बारे में माता सीता के बारे में लक्ष्मण के बारे में कि आखिर आज भी वो लोग उनके बारे में कितना जानते हैं तो आपने देखा और सुना आर नाइन टीवी की तरफ से आप सब को दशहरा विजय दश्मी की हार्दिक शुक्कामनाई आप लोग यूहीं हसते रहें मुस्कुराते रहें संदीप खेर कैमरा परसंद प्रियांश के साथ आर नाइन टीवी लखनव पताई है कि हन्मान जी संजीमनी बूटी किसके लिए लेने गए तेरे लिए तो आपको पता नहीं आपके लिए लेने गए अश्री बहुत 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 शुक्रिया हमारे साथ थे राम और लक्षमण की भूमिका में जो आज उनकी भूमिका को परदे पर या ये कहें मंच पे हजारों लोगों के सामने दिखाने जा रहे हैं